हेलो बच्चों, आज हम आपका आठवां पाठ, क्या नाम है जिसका? जल ही जीवन का आधार, इसको पढ़ेंगे। तो चलिए हम पढ़ते हैं। विमला विद्यालय से घर आई तो देखा उसकी माँ पानी भर रही थी। उसने देखा पिताजी की मटकी का बचा हुआ पानी फेंक रहे थे। विमला ने पिताजी से पूछा कि आप इस पानी को क्यों फेंक रहे हो? पिताजी ने, पिताजी बेटा पानी बासी हो गया है, यह तो पिछले दिन का भरा हुआ है। विमला ने पिताजी से कहा, पिताजी इस पानी को दूसरे उपयोग में ले लेना चाहिए। आज हमारे गुरुजी ने कक्षा में बताया कि हमें पानी की बचत करनी चाहिए। पानी बहुत सीमित मात्रा में है और गुरुजी ने हमें कविता भी सुनाई। क्या कविता थी वो? पानी बहुत ही काम का, प्यासा जाने मोल, सोच समझ कर खर्च कर, पानी है अनमोल। देखो कितनी बढ़िया बात लिखी हुई है। सोचिए और बताइए, यदि आपके घर में दो दिन तक पानी नहीं आए तो क्या होगा? आपके घर में पानी किस किस में भरकर रखा जाता है? तो पहले अगर दो दिन अगर पानी नहीं आए तो तक पानी नहीं आया तो मुझे दैनिक कार्यों जैसे नहाना, कपड़े धोना, खाना बनाना, है ना, पानी पीना, शौच आदि में बहुत परेशानी होगी। आपके घर में पानी किस किस में भरकर रखा जाता है? तो पानी मटके, टंकी, बाल्टी आदि में भरकर रखा जाता है। आपके घर में पानी कौन भरता है? तो कौन भरता है? मेरे घर में पानी मेरे माताजी भरती हैं। हाँ, अगर आपके घर में कोई और भरता है तो आप लिखिए। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है जल का दुरुपयोग। अब ये देखिए ये बच्चा ब्रश कर रहा है, लेकिन इसने जो टोटी है वो खुली रखी है जिससे पानी खराब हो रहा है। ये टोटी लीक हो रही है, इसमें से पानी रिसाव हो रहा है, तो ये भी गलत है। और ये बाल्टी भर चुकी है लेकिन फिर भी पानी है वो बह रहा है, बंद नहीं की, तो ये पानी बेकार हो गया, तो मतलब इसका भी दुरुपयोग हो गया। इन चित्रों में क्या क्या हो रहा है? तो आपने देखें क्या हो रहा है। इन चित्रों में जल का दुरुपयोग हो रहा है। चित्र एक में नल को खुला रखकर दातुन की जा रही है। चित्र दो में नल से पानी टपक रहा है और तीसरे में बाल्टी भर गई तथा पानी बह रहा है। आपने इस तरह पानी को व्यर्थ होते हुए कहाँ कहाँ देखा है? आपके आसपास, हाँ पहले इसको देखते हैं। तो व्यर्थ होते कहाँ कहाँ देखा है? इस तरह पानी को व्यर्थ करते हुए मैंने मेरे पड़ोस के घर पर देखा है। उम्मीद है आप सभी पानी का दुरुपयोग नहीं करते होंगे।
आपके आसपास के व्यक्ति किस किस प्रकार के जल का दुरुपयोग करते हैं? मेरे चाचा जी शेव करते समय नल को खुला छोड़ देते हैं और छोटा भाई मंजन करते समय नल खुला छोड़ देता है। इससे जल का दुरुपयोग होता है। सात, आप इस तरह जल के दुरुपयोग को रोकने के लिए क्या करेंगे? हम अपने आसपास के व्यक्तियों को जल का महत्व समझाकर जल के दुरुपयोग को रोकने का प्रयास करेंगे तथा जहाँ भी नल खराब है उन नलों को सही कराकर जल के दुरुपयोग को रोकेंगे। नेक्स्ट क्या है? यदि आपको एक बाल्टी पानी दे दिया जाए और इसमें पानी में ही, इतने ही पानी में ही पूरा दिन गुजारा तो आप किस किस तरह से पानी का उपयोग करेंगे? मतलब आप एक बाल्टी से पूरे एक दिन काम चलाना है तो कैसे करोगे? एक बाल्टी में हम ज़रूरत की सभी आवश्यक कार्य पानी को बिना व्यर्थ गवाए कम पानी से भी पूरा करेंगे। जैसे आधी बाल्टी पानी से नहा सकते हैं। नहाते वक्त हम बड़े टब में बैठकर व्यर्थ पानी को इकट्ठा कर सकते हैं तथा इसी व्यर्थ पानी को हम शौच इत्यादि में उपयोग कर सकते हैं। इसी देखिए और बताइए, है ना। संजय बाड़मेर जिले में दूर ढाणी में रहता है। उसे नहाने के लिए प्रतिदिन आधी बाल्टी पानी मिलता है। वह पानी से नीम के पेड़ के पास बैठकर नहाता है। इसे नहाने का पानी पेड़ को भी मिल जाता है, जिससे पेड़ हमेशा हरा भरा रहता है। उसके घर में सभी सदस्य ऐसा ही करते हैं। राजस्थान के कई क्षेत्रों में पानी की कमी है। कई लोगों को दूर से पानी लाना पड़ता है। वे लोग पानी का उपयोग बड़ी मितव्ययिता से करते हैं। बरसात के जल को इकट्ठा करने के लिए उनके घरों या ढाणियों में टोंके बने होते हैं। हम यदि हम बरसात का पानी इकट्ठा कर ले तो पानी की कमी को दूर किया जा सकता है। अब देखिए, स्थानीय क्षेत्रों में टंकी से लोग पानी भरते हुए, दूसरी देखिए दूर दूर से पानी लाते लोग। चित्र को देखकर बताइए कि पानी कहाँ से ला रहे हैं। तो पानी कहाँ से ला रहे हैं? स्थानीय क्षेत्र में टंकी में से पानी लोग भर रहे हैं और दूर दूर से जल स्रोतों से लोग पानी ला रहे हैं। सुबह उठने से लेकर रात सोने तक आप किन किन कामों में पानी का उपयोग करते हैं, सूची बनाइए। तो देखिए, तो जैसे आप सुबह उठते हो तो कुल्ला करने में, नहाने में, खाना बनाने में, कपड़े धोने में, पानी पीने में, बर्तन धोने में, पेड़ों को पानी देने में तथा शौच इत्यादि में उपयोग होता है। जल हमारे दैनिक कार्य जैसे नहाना, धोना, पीना, खाना बनाने के काम आता है। इसके अलावा भोजन को पचाने, शरीर से उत्सर्जित पदार्थ निकालने में मदद करता है और शरीर के तापमान को नियंत्रित करने का काम भी करता है। अतः हमें भरपूर पानी पीना चाहिए। अभी तक हमने पानी के उपयोग को समझा है। पेड़ पौधों और जीव जंतुओं के लिए भी पानी आवश्यक है। जैसे आपने आसपास किन जीव जंतुओं को पानी पीते हुए देखा है? तो गाय, भैंस, भेड़, बकरी, ऊंट, कुत्ता, बिल्ली सभी है जो पानी पीते हैं। आपने कभी पेड़ पौधों को पानी पीते हुए देखा है? हाँ, हमने पेड़ पौधों को पानी पीते हुए देखा है। गमले में पानी देने पर पेड़ पौधे न देने पर पेड़ पौधे मुरझा जाते हैं। जब हमने उनमें पानी डाला तो कुछ देर बाद वे पुनः लहलहा गए और उनकी जड़ों में पानी भी सोख लिया। आपके क्षेत्र में बरसात के जल का संग्रहण कैसे करते हैं? हमारे यहाँ बरसात के जल का संग्रहण घरों या ढाणियों में टांके बनाकर किया जाता है। आपके विद्यालय में जल संग्रहण कैसे होता है? तो कैसे होता है? हमारे विद्यालय में छत पर इकट्ठा होने वाले पानी को पाइपों द्वारा जल पुनर्भरण संरचना में होकर ज़मीन में बने टैंक में संग्रहित किया जाता है। जैसे देखिए, अब ये मानो आपका स्कूल है तो इसकी छत छत पर जितना भी पानी आएगा वो यहाँ से यहाँ तक इस पाइप में आएगा और इस पाइप से फिर इस टैंक में जमा हो जाएगा। जल के विभिन्न उपयोग देखिए किन किन उपयोग कर रहे हैं आप, कोई दो उपयोग कमेंट करना। पेड़ पौधे पानी की आवश्यकता को कैसे पूरा कर लेते हैं? पेड़ पौधे पानी को ज़मीन के अंदर जड़ों द्वारा पानी सोखकर पूरा करते हैं। आपने आसपास लोगों को पेड़ पौधों को पानी देते हुए देखा होगा। आपने यह भी देखा होगा कि किसान अपनी फसल को पानी से सींचते हैं। यह भी आपको पता होगा कि बरसात नहीं आने पर फसलें सूख जाती हैं। अतः पेड़ पौधों को भी पानी की ज़रूरत होती है। वे अपने लिए पानी ज़मीन के अंदर जड़ों द्वारा सोखते हैं। जंतुओं को भी पानी की आवश्यकता होती है। सभी जंतुओं को अलग अलग मात्रा में पानी की आवश्यकता होती है। क्यों कम पानी पीता ऊंट?
एक बार पर्याप्त मात्रा में पानी पीने के बाद बहुत दिनों तक ऊंट को जल की आवश्यकता नहीं पड़ती। इसकी खाल मोटी होती है तथा इसे पसीना कम आता है। साथ ही इसका मूत्र गाढ़ा मल शुष्क होता है। इस कारण उसके शरीर में पानी का खर्च कम होता है। आपने सुना होगा कि इसका कुबड़ में पानी की थैलियाँ होती है, परंतु वास्तव में इसके कुबड़ में वसा होती है जो आवश्यकता पड़ने पर पानी में बदल जाती है। ऊंट रेगिस्तान का जहाज कहलाता है। हमने सीखा क्या? पानी की बचत करना आवश्यक है। बरसात के पानी का संग्रहण करना चाहिए। पानी के लिए उपयोग कई उपयोग होते हैं। पेड़ पौधों को भी पानी की आवश्यकता होती है। रेगिस्तान का जहाज ऊंट कई दिनों तक पानी पिए बिना रह सकता है। सोच समझकर खर्चे पानी, व्यर्थ बहाने में है हानि। नेक्स्ट हम अगला पाठ हम पढ़ेंगे अगली वीडियो में।